हेलो फ्रेंज ये देखिए मैं आपके लिए फिर शेक और नई जानका डॉर्मेट लेकर आई हूँ जो बनाने में बिल्कुल इजी है जिसको हमने दो कलर से बनाया है और यहां पे मैं अपना चार पतियां बना चुकी हूँ ये देखिए और यह हम आपको सुरू से ही बताएंगे किस तरह से हमने बनाना है 26 फंदों से ये मैंने बनाया है 26 फंदे का भी ये काफी बड़ा बनके कंप्लिट हुआ है अगर आपने बनाना है ये प्रानी चुन्नी और साड़ी से बना रहे हैं तो आप इसे 30 फंदों में बना के कंप्लिट कर ले तो यहां पर ये देखिए 26 फंदों से भी ये काफी बड़ा हमारा बन गया है और मैं आपको ये शुरू से ही बताऊंगे किस तरह से मैंने यहां से ये बनाना शुरू किया है सेम तरीके से यहां पर ये देखिए क्रीम कलर से मैंने फंदे ले लिये हैं और फंदे डालने के बाद हमने शुरू से ही अपना बनाना शुरू कर दिया है तो यहां पर देखिए दो कलर की बूल में बनाया जो भी आपको बूल पसंद है आप उस कलर में बना सकती है इसको और बहुत ही आसानी से यह बनके आपका कंप्रेट होगा जिने नहीं आता है उल्टा सीधा बुनना आता है वो भी आराम से इसको बना सकते हैं तो आईए मैं आपको शुरू से ही बताती हूं किस तरह से हमने बनाया है यह वीडियो अच्छो लगे तो प्लीज जरू लाइक कर दें शेयर करें और कमेंट करके जुरूर बताएं यह प्यारा सा हमारा ड 26 फंदे का मैं आपको बता रही हूं आप अपने हिसाब से फंदे डाल के इसको बना सकते हैं तो देखिए यहां पर मैंने क्रीम कलर से फंदे डाल लिए हैं डाल ले के बाद यह रेखिए पहला फंदा को उतारेंगे और धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदा मैंने बना फिर से हम आगे के दो फंदे यह देखिए दो फंदे आगे के हम एक दो दो फिर से ले लिए यहीं से सलाई को पलट लेंगे शुरूबास से हमने फंदे डाल के इसी तरह से इसको बनाया है अब यह दीखिए यहां पर 4 फंदे हम बना लेते हैं यह 3, 4 और दो फिर से हम जो हम छोड़े हुए हैं दो फिर से आगे से ले लेंगे यह देखिए इस तरह से दो आगे से फिर से ले लिए सलाइ को पलट लिए आप इसे पुरानी चुन्ने और साड़ी में भी आराम से आसानी से बना सकते हैं जो भी आपके पास दुपटे वगेरा हैं उनको कट करके गे रेखिए अब ये छे फंदा हम बना लेते हैं और दो फंदा हम यहां से आगे से ले लेते हैं दो फंदे हमने लेने हैं कि रेखिए एक दो जो फंदे ये हैं हम इनको इसी तरह से दो दो करके लेते हुए जाएंगे और यही से हम अपना वाफिस हो जाते हैं यही से उल्टी स्राई को पूरा उल्टा बना लेंगे अब फिर से हम यही करेंगे पहला फंदा उतार के ताकि यह अच्छे से हमारी किनारी आ चुके अब दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ आठ फंदे बना लिए, फिर दो आगे से ले लेंगे, नो, दस दो आगे से लेने के बाद सलाई को पलट लेंगे पलटने के बाद उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे तो यहां तक मैं सभी फंदों को इनको इसी तरह से दो, दो, दो करके हर बार लेते हुए जाओंगी अब के बारे फंदे हो जाएंगे दस फंदे यहाँ पर हो चुके हैं तो आईए मैं इनको इसी तरह से बनाती हूँ यह देखिए अब दो आगे से ले लेते हैं यह देखिए और सलाई को पलट जाते हैं दो फंदे लेने के बाद यहाँ से सलाई को पलट जाएंगे इस तरह से तो आईए मैं यह सभी फंदे ले लेती हूँ यहाँ तक और इसके बाद आपको दिखाते हैं तो देखी फ्रेंस मैंने यहाँ पर सभी फंदे ले लिए हैं अभी दो फंदा हमारा बचा है अब ये रेखिए पहले फंदे को उतारेंगे और धाग अपनी तरफ करेंगे और लाश्ट के हम दो फंदे विए इसी तरह से ले लेंगे अब हम दो दो फंदे लेते हुए गए थे अब क्या करेंगे अब नीचे की तरफ हम दो दो फंदे छोड़ते हुए आएंगे तो यहाँ पर ये दो दो फंदे लेते हुए हमने आदी पत्ती को कंप्लीट कर लिया है कि के लास्ट में भी दो फंदा बाकी है लेनम है कि के रेखिए कि विलाइस्ट के ये दो फंदे मैं लेती हैं इस तरह से और लेने के बाद यही से वापिस हो जाते हैं उल्टी श्लाई को बनाएंगे तो यहां पर यह देखिए आदि पत्ति हम फंदों को लेते हुए गये थे इस तरफ अब क्या करेंगे अब हम यहाँ पे दो-दो फंदों को छोड़ते हुए इस तरफ आएंगी तो देखिए पहले फंदे लेने के बाद उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बना लेते हैं यह बिल्कुल एजी है यह रिखिए उल्टी शलाई को बना रहे हैं कर दो-धो फंदे लेते हुए नीकिकितर कर गए थे अब दो-धो फंदे फिर से छोड़ते हुए कद ऑस ऊपरकी त्रफ खाएंगे क Все कि अब नीचे की तЛब से छोड़ेंगे फंदेंब हम पहले उपर की तरफ से लेते हुई जा रहे थे यहां से मैंने दो दो फंदों से देखी दो फंदे लिए थे पहले पहली रो पर फिर दूसरी पर इस तरह से मैं बनाती हुई गई हूँ दो दो फंदे लेती हुई गई हूँ अब हमने यहां पर आदी पत्ती बना ली है यह अब हम यहां पर दो दो फंदे अपना लाश्ट के छोड़ेंगे फुल पत्ती के लिए ये देखिए जैसे कि मैंने आदी पत्ती यहां तक बना ली ही और उसके बाद मैं आप पहला फंदा उतारेंगे अब लाश्ट के हम दो दो फंदा लाश्ट का छोड़ेंगे सबसे लाश्ट का फंदा हम छोड़ेंगे सबी फंदों को लाश्ट के दो-दो फंदे छोड़ेंगे अब इसको इसी तरह से हमने बनाना है जितना भी बड़ा आपका बन के कंप्लिट होगा यहाँ पे इसमें छे पत्तियां आपकी बन के कंप्लिट होगी यह रेखिए अब यहाँ पे हमने लाश्ट के फंदे दो-दो करके छोड़ने है सबी फंदों को छोड़ना है दो-दो करके और यहीं से वापिस हो जाना है पहले हमने यहाँ पे फंदे डालके हम दो-दो फंदे लेते हुए गये थे हम उपर की तरफ 2-2 फंदे छोड़ते हुए जाएंगे तो आएए मैं 2-2 फंदे करके छोड़े लेती हूं सभी को इखी फैंस मैंने यहां पर यह सभी फंदे 2-2 करके छोड़ लिए हैं और यहां पर यह देखी मेरी यहां पर फुल फत्ति बनके कम्प्लिट हो चुकी है यहाँ पे सभी फंदों को बना लेते हैं छोड़ने के बाद हम सभी फंदों को बना रहे हैं तो आईए मैं यहाँ तक बना लेती हूँ इन फंदों को तो देखिए फ्रेंस मैंने पूरी सलाई को बना लिया है जो फंदे मैंने छोड़े थे सभी को मैं बुलनी हूँ अब यह देखिए यहाँ पर हम छटी पत्ती अपनी बनाएंगे पाचमी पत्ती हमारी यहाँ पर हो चुकी है अब यहाँ पर हम छटी बनाएंगे तो छटी पत्ती बनाने के लिए हमने क्रीम कलर को कट कर दिया है और यहाँ पे अपना यह चोकलेटी कलर लगा देंगे यह रेखिए इस तरह से तो यहाँ पे मैं छटी पत्ती को बनाने के लिए अपना उल्टी तरफ से यह देखी दागे को हम कट कर दिये हैं और यहाँ पे इस दागे को लगा लेंगे अब यह रेखिए यहाँ पे मैं उल्टी चलाई को बना रही हूँ सभी फंदे बनाने के बाद यहां पर यह रेखे यह रेखे तो यहां पर लाश्ट तक सभी फंदे बन चुके हैं है यह देखे तो यहां पर यह रेखे फूल पति हमारी बनके इसके है अब यह देखे फिर singular हमरी प्र्म मिलेंगे यह रेखे फल कुपा क्म पहले बनाएंगे और यहीं से अपनना धर रिव शर्ट ऄ लेगे यह्यां फथू दूल बनके हे देखे जोग के χुंदे तरीके से यह देखिए अब दो फंदे यह दो बना लिए हैं फिर आगे से दो फंदे ले लेते तो चार हो चुके हैं चार बनाने के बाद यहीं से सलाई को पलट लेंगे पलटने के बाद हम फिर से अपना दो फंदा यह देखिए बनाएंगे पहला फंदा हम इसा उतारेंगे और धाग अपनी तरफ कर लेंगे दो हो चुके हैं तीन और यह चार और दो यहां से आगे से ले लेंगे और सलाई को पलट जाएंगे यह से तो इसी तरह से हम अपनी चटी पति भी बना के पूरे को मैंने इसी तरह से यह